हेलो स्टूडेंट्स तो हम पाठ सितारों से आगे कर रहे थे और पिछले वीडियो में हमने प्रश्न उत्तर किए और आशा है आपने वो प्रश्न उत्तर अपनी नोटबुक में ज़रूर कर लिए होंगे। तो चलिए अभी हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। मैंने कहा था पांचवा प्रश्न आप सोच कर रखेंगे, ठीक है? तो देखें ज़रा आपने सही उत्तर सोचे हैं या नहीं। तो पांचवा प्रश्न हमारा कुछ इस प्रकार से है कि नीचे कुछ गलत कथन दिए गए हैं, पाठ के आधार पर इन वाक्यों को सही करके लिखिए, ठीक है? तो पाठ के आधार पर लिखना है ना, जो हमने पाठ में पढ़ा ये पंक्ति, तो वो हमने सही करके लिखनी है। तो देखिए, कल्पना की प्रारंभिक शिक्षा बाल विद्या निकेतन में हुई? नहीं। तो ये कल्पना की प्रारंभिक शिक्षा किसमें हुई थी? वो बाल विद्या निकेतन में नहीं हुई थी। और ये पिछले वीडियो में भी मैंने उत्तर बताया था, वो किसमें हुई थी, और ये पहले ही पेज पर है, है ना, टैगोर बाल निकेतन में हुई थी, टैगोर बाल निकेतन में हुई थी। अच्छा, दूसरा है, इंजीनियरिंग पाठ्यक्रम के कठोर एवं व्यस्त समय के बाद कल्पना फ्लाइंग क्लब जाती थी, ठीक है। तो नहीं, वो फ्लाइंग क्लब नहीं जाती थी, वो कहाँ जाती थी? वो सांस्कृतिक गतिविधियों में वो, ठीक है, उसमें भाग लेती थी और खेल कूद में, ठीक है। तो इसको हम देखेंगे यहाँ पर, देखिए पांचवें का ये पहला उत्तर कि कल्पना की प्रारंभिक शिक्षा कहाँ हुई? टैगोर बाल निकेतन में हुई। और ये बुक में करना है आपने, पेंसिल से ठीक लिखना है उत्तर, ठीक है, गलत ना करें। दूसरा था, इंजीनियरिंग पाठ्यक्रम के कठोर एवं व्यस्त समय के बाद कल्पना विश्वविद्यालय की सांस्कृतिक गतिविधियों में खेलकूद आदि में पूरा सहयोग देती थी, ये इसका उत्तर होगा। फ्लाइंग क्लब नहीं जाती थी वो उस समय, ठीक है। अगला था, कल्पना शर्मीले स्वभाव की होते हुए भी एक अच्छी श्रोता थी। तो देखिए ग का उत्तर क्या है, कल्पना शर्मीले स्वभाव की होते हुए भी एक अच्छी श्रोता थी, ठीक है। कल्पना शर्मीले स्वभाव की होते हुए भी एक अच्छी श्रोता थी, तो इसका उत्तर ठीक है ना ये। अच्छा, अगला था, वातानुकूलित प्रयोगशाला में कल्पना घंटों प्रयोग करती रहती थी। नहीं, इसका उत्तर अवातानुकूलित प्रयोगशाला में कल्पना घंटों प्रयोग करती रहती थी। अवातानुकूलित आएगा, बाकी इसमें सही है, ठीक है। और इसमें ये बाकी दूसरा उत्तर है, कल्पना को अंतरिक्ष यात्रा में तीन बार जाने का अवसर प्राप्त हुआ। नहीं, कल्पना को अंतरिक्ष यात्रा में दो बार जाने का अवसर प्राप्त हुआ, दो बार गई है वो अंतरिक्ष यात्रा में, है ना। तो ये आपने सही करके इसमें लिखना है, ठीक है। ये तो ग, घ और न का उत्तर आ गया। ये देखो क और ख का उत्तर ये है यहाँ तक, ठीक है। और फिर ये ग, घ और ये, ठीक है? तो आप इसको रोककर आप इसको देख सकते हैं, ठीक है? अच्छा चलिए आगे देखें हम। ये आगे हमारे उचित उत्तर पर सही का निशान लगाइए। तो कल्पना की माँ का नाम क्या था? क्या था नाम माँ का? देव ज्योति था, दीप ज्योति था, संज्योति था या ज्योति था? है? कल्पना की माँ का क्या नाम था? क्या था? कल्पना की माँ का नाम संज्योति था, ठीक है? अगला प्रश्न है हमारा, कल्पना के सर्वाधिक महत्वपूर्ण गुण क्या थे? लगन और जुझारू प्रवृत्ति थी या लगन और अनुभव था? अनुभव और जुझारूपन था या जुझारूपन और धैर्य था? सही उत्तर क्या है? कल्पना के सर्वाधिक महत्वपूर्ण गुण थे लगन और जुझारू प्रवृत्ति। अच्छा कल्पना का विवाह कब हुआ? कल्पना का विवाह कब हुआ? वो विवाह सूत्र में बंधी थी किसके साथ? जीन पियरे के साथ बंधी थी। लेकिन हुआ कब था उसका विवाह? 1985 में हुआ, 1973 में हुआ या फिर 1993 या 1983? हम्म, कब हुआ था उसका विवाह? उसका विवाह हुआ था 1983 में, ठीक है। अच्छा, कल्पना पहली बार अंतरिक्ष यात्रा पर कब गई? 27 नवंबर 2002 को, 19 नवंबर उन्नीस सौ सतानवे या 16 जनवरी 2003, 6 मार्च उन्नीस सौ पचानवे। पहली बार कब गई? 19 नवंबर उन्नीस सौ सत्तानवे, नाइनटीन नवंबर 1997 में वो पहली बार गई थी और भारतीय समय के अनुसार उस समय दो बजे थे और S T S eighty seven अंतरिक्ष यान के द्वारा वो पूरा हुआ था उसका पहली बार अंतरिक्ष यात्रा का सपना, ठीक है। अच्छा, अगला है हमारा बातचीत के लिए। देखिए, किसी नए परिवेश में ढलने में कौन-कौन सी कठिनाइयाँ आती हैं, चर्चा कीजिए। तो देखिए, जब भी हम किसी नए परिवेश में जाते हैं तो वहाँ के लोगों को समझना, वातावरण के अनुसार हमको ढलना पड़ता है, है ना। वहाँ का वातावरण कैसा है, मौसम कैसा है, है ना। वातावरण होता है, लोग होते हैं, वहाँ के तौर तरीके होते हैं, है ना। उसके अनुसार हमको ढलना पड़ता है, क्योंकि किसी भी जगह पर जाएं उसके अपने एक तौर तरीके होते हैं, अपना वातावरण होता है, ठीक है, उसके अनुसार हमको ढलना पड़ता है या किसी को भी, ठीक है। वहाँ के लोगों की समझ, सोच, ये भी हमको देखनी पड़ती है। अच्छा, कल्पना चावला ने सिद्ध कर दिखाया कि स्त्रियाँ किसी भी क्षेत्र में पुरुषों से पीछे नहीं है। बिल्कुल, कल्पना ने तो कर दिखाया। अब लड़का लड़की के लड़का लड़की एक समान विषय के अंतर्गत महिला सशक्तिकरण पर चर्चा करें। देखिए, महिला सशक्तिकरण की जब हम बात करते हैं, ठीक है, तो महिलाओं को अक्सर वैसे कमज़ोर समझा जाता है और महिला सशक्तिकरण की बात जब हम करते हैं तो इसमें सर्वप्रथम जो है वो पुरुषों की सोच बदलनी होगी, जो महिलाओं को कमज़ोर समझते हैं, ठीक है, वो समझते हैं वो सिर्फ केवल घरेलू कार्य करने के लिए या घर की शोभा बढ़ाने के लिए ही है, वो बाहर ऐसे बड़े-बड़े कार्य नहीं कर सकती, है ना। लेकिन नहीं, जो महिला है वो किसी भी कार्य क्षेत्र में पुरुषों से पीछे नहीं है, कंधे से कंधा मिलाकर साथ में चलती है, घर के साथ साथ वो बाहर का भी काम और अंतरिक्ष तक की यात्रा भी करने में सफल है वो, ठीक है। तो यहाँ पर सोच बदलनी होगी पुरुषों की, ठीक है, जो कमज़ोर समझते हैं स्त्रियों को और साथ ही साथ वो ये समझते हैं कि वो केवल घरेलू काम करने के लिए या घर की शोभा बढ़ाने के लिए ही है। कल्पना चावला ने अपनी किन विशेषताओं से स्वयं को प्रमाणित किया और कैसे? देखिए, कल्पना में तो बहुत सारे गुण थे। एक तो वो बड़ों का सम्मान करना जानती थी, अपने गुरुजनों का भी वो बहुत मान सम्मान करती थी, दृढ़ संकल्प करने वाली थी, ठीक है, और साहसी थी, निडर थी, साहसी थी, ठीक है। तो इन सब कारणों से वो आगे बढ़ी और उसने अपने सितारों से आगे बढ़ने की जो उसकी इच्छा थी, अंतरिक्ष में जाने की जो इच्छा थी, वो इन्हीं कारणों से उसकी पूर्ण हुई, ठीक है। तो आज के लिए हम इतना ही करें। और ये जो हमने प्रश्न पाँच और जो छः प्रश्न किया है हमने, ठीक है, ये आपने अपनी बुक में ही करना है, इसको नोटबुक में नहीं करेंगे, लेकिन बुक में कंप्लीट होना चाहिए, यही लिखना है आपने। और यहाँ तो केवल टिक लगाने हैं आपने, सही उत्तर पर निशान लगाना है। तो ये पांचवा छठा प्रश्न आप करेंगे। और बातचीत के लिए तो हमने कर लिया, आगे अनुमान और कल्पना संबंधी ये आप सोच कर रखें, अगले वीडियो में हम इस पर चर्चा करेंगे। Till then bye and thank you.